जय माता रानी की। दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करें। रक्षाबंधन पर भाई बहन सुखी जीवन के लिए करें ये उपाय, हर कष्ट होंगे दूर, चमक जाएगी किस्मत। आज 19 अगस्त को रक्षाबंधन मनाया जा रहा है। यह विशेष दिन भाई बहन के बीच अटूट प्रेम का प्रतीक माना जाता है। इस भाई बहन के सुखी जीवन के लिए कई उपाय भी किए जाते हैं। इस साल सावन के आखिरी सोमवार के दिन 19 अगस्त को रक्षाबंधन मनाया जा रहा है। हर साल श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि को यह पर्व आता है। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती हैं और उनके दीर्घायु और सुखी जीवन की कामना करती हैं। वहीं भाई बहनों की जीवन भर रक्षा करने का वचन लेते हैं। रक्षाबंधन पर घर की दरिद्रता मिटाने और खुशहाल जीवन के लिए कई विशेष उपाय भी किए जाते हैं। मान्यता है कि इससे जीवन में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। आइए जानते हैं रक्षाबंधन के विशेष उपाय हैं और ये उपाय कैसे करना है बताते हैं। देखिए, रक्षाबंधन के मौके पर भगवान शिव और लक्ष्मी नारायण की विधि विधान से पूजा करें। इसके बाद शाम को चंद्रोदय के बाद चंद्रमा को जल अर्घ्य दें। मान्यता है कि ऐसा करने से धन दौलत में वृद्धि होती है। और आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए दोस्तों, भाई बहन के रिश्ते में प्रेम बढ़ाने के लिए रक्षाबंधन के दिन सबसे पहले हनुमान जी को राखी बांधे हैं। मान्यता है कि इससे भाई बहन का क्रोध शांत होता है और रिश्तों में आपसी प्रेम और सद्भाव बढ़ता है। धार्मिक मान्यता है कि रक्षाबंधन के दिन गणेश जी की पूजा करने से भाई बहन के रिश्ते में मिठास बढ़ता है और घर में खुशियां लौट आती है। आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने के लिए राखी के मौके पर अपनी बहन के हाथ से गुलाबी कपड़े में अक्षत, सुपारी और एक सिक्का लें। इसके बाद बहन को मिठाई, वस्त्र और उपहार दें। उनका चरण स्पर्श करें। गुलाबी रंग के कपड़े में लिए गए सामान को बांधकर तिजोरी में रख लें। मान्यता है कि ऐसा करने से धन का भंडार भरा रहता है। रक्षाबंधन के दिन संभव हो तो भाई बहन पूर्णिमा तिथि का व्रत रख सकते हैं। इस दिन मां लक्ष्मी की पूजा के दौरान उन्हें खीर का भोग लगाएं। कनकधारा स्तोत्र का पाठ करें। इसके बाद लक्ष्मी मां के समक्ष भाई को राखी बांधे। मान्यता है कि ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। धन्यवाद।